गुलाब जामुन रसीले, वाह गुलाब जामुन देख के हर कोई के मुंह में पानी आ जाता है और गुलाब जामुन हर एक का फेवरेट रेसिपी है। इसको बनाना भी एकदम सिंपल, एकदम आसान है और आज बनाएंगे गुलाब जामुन मावे से। तो चलो रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ बाजू पे इंग्रेडिएंट दिखा देती हूँ। ये है मावा खोया एक किलो है और ये दूध है, मिल्क भी चाहिएगा और मैदा चाहिएगा इसमें। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो वो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो एक किलो मावे के खोए के गुलाब जामुन, वो भी एकदम आसान, एकदम इजी। तो चलो फटाफट रेसिपी स्टार्ट करती हूँ। तो मावा मेरे पास एक किलो है, तो यहाँ बाजू पे मैंने एक चमची और देख लो दो चमची मैं कितना मावा डालती हूँ, तो वो भी आप लोग देख लो ध्यान मेजरमेंट। तो मैंने अढ़ी से तीन चमची जितना मावा मावे के अंदर मैदा डाला है और इसमें जाएगा थोड़ा सा इलायची पाउडर और ये है बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर जो केक बनाते हैं ना वही थोड़ा सा आधा पिंच जितना। और ये दूध है, एक कप में लेना है, दूध को ऐसे रेड़ना नहीं है, कप में लेना है और चिमची चिमची से दूध को डालना है खोए के ऊपर, मावे यानी मावे के ऊपर क्या बोलते हैं तुम लोग, खोया मावा, थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, सॉरी फ्रेंड। तो और अच्छे से इसको दूध डाल के अच्छे से इसको इस तरह से मसल लेना है और ये आटे को अच्छे से गूंद लेना है, यानी भेगी कर लेना है इस तरह से, जैसे आटा गूंदते हैं ना इस तरह से। लेकिन देखो अब बनेगी चाशनी। तो चाशनी तो हर, हर कोई को बार बार बनाते सिखाइए, तो चाशनी बनाते तो सबको आती है। तो उसमें देखो कितना दूध गया, थोड़ा सा दूध जाते, चिमची चिमची से दूध को डालना है, एकदम से रेड़ना नहीं है और ऐसा मुलायम सा डो बना लेना है। मैंने आपको मावे की रेसिपी बहुत बार दिखाई है, लेकिन आधी अधूरी दिखाती थी, तो बहुत सौ के कमेंट आए थे कि आप रेसिपी प्रॉपर दिखाओ, तो उनके कमेंट के वजह से मैंने आज प्रॉपर रेसिपी देने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये बहुत ही अच्छे मावे के मावे के यानी गुलाब जामुन बनते, एक बार ज़रूर से ट्राई करना। अगर आप लंबे गुलाब जामुन बनाना चाहते हो तो लम, लंबे बना सकते हो और गोल बनाना चाहते हो आपकी मर्जी। तो मैंने आज दोनों स्टाइल के बनाऊंगी, आज मैं गोल भी बनाऊंगी और लंबे भी बनाऊंगी। तो यहाँ बाजू पे मैंने गुलाब जामुन फटाफट बना लिए, इधर चाशनी भी बनने रख दी है। चाशनी में थोड़ी सी यानी आप लोग को क्या बताऊँ मैं, चाशनी में थोड़ी फीकी बनाती हूँ और एक तार की भी नहीं बनाती। और मैं तलूँगी सलून ऑयल से, rice bran oil my favourite favourite, इससे मैं गुलाब जामुन तल लेती हूँ। लेकिन ये गुलाब जामुन को चोखे घी में तलने के होते हैं।
तो थोड़ा सा पहले मैंने यहाँ राइस ब्रांड ऑयल में थोड़ा सा डाल के देख लेते हैं कि तेल गरम हुआ कि नहीं। तो बस तेल बिल्कुल परफेक्ट है। इस तरह से आपका यानी तेल के ऊपर आ जाना चाहिए गुलाब जामुन, जैसे डालो ना ऑटोमेटिक, तो आप एकदम प्रोफेशनल टाइप गुलाब जामुन बनेंगे आपके। और सबसे पहले गुलाब जामुन डाल के उसको ज़्यादा हिलाना नहीं है, इस तरह से करची करनी है ताकि नीचे जो चोटे नहीं। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर। तो बस तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया तो मैं फटाफट इसको निकाल लेती हूँ। और मैंने यहाँ बाजू पे थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दी है क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाती है और आप लोगों को भी देखने की अच्छी नहीं लगती। तो बस मैंने शॉर्ट वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ कि फटाफट रेसिपी आप लोगों को भी देख लो। तो ये गुलाब जामुन धीरे गैस पे तलनी है, आराम आराम से तलनी है, मोहब्बत के साथ तलनी है। मैं बार बार आप लोगों को बोलती हूँ इसके ऊपर जुल्म नहीं करना है क्योंकि ये है गुलाब जामुन मेरी जान। तो बस यहाँ सब पूरे गुलाब जामुन तल चुके हैं। तो बिस्मिल्लाह बोल के मैं पहले बाउल में निकाल लेती हूँ। एकदम इजी, एकदम आसान रेसिपी है। और चाशनी मैंने एक तार की बनाई है, कोई तार मार कुछ नहीं बनाती। और मैं थोड़ी चाशनी फीकी बनाती हूँ क्योंकि मैं बार बार गुलाब जामुन बनाती हूँ और मेरे हबी को गुलाब जामुन बहुत पसंद है। तो फिर वो चाशनी, उनको डायबिटीज़ है तो चाशनी पीते हैं, उनको अच्छी लगती है, इस वजह से मैं हल्की बना रही हूँ, इसलिए मैंने आपको चाशनी आज बनाते नहीं सिखाई। तो I hope आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना फ्रेंड। नए बंदे हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खूब सारी दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़। आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताएं।